नमस्कार भारत जहिन साथियों विल्यम वर्ट्सक्रत की एक और फेमस कवीता और इट इस नौट ए पोयम यह कवीता नहीं है यह कंप्लेन है एक शिकायत है इस पूरी दुनिया से कि है लोगों आप लोग कमाने में और इस प्रकार से वर्ल्डी प्लेजर में इस प्रकार से आप मदमस्त हो चुके हो जिससे आपने प्रकरती की सुक को तो बिल्कुल बुला ही दिया है यहाँ पर कहना चाहता है इस संसार हमारे साथ बहुत जादा हो चुका है यानि इस संसार में तुम बहुत जादा घुल मिल चुके हो और आपको प्रकरती को देखने की तो आपक चुके हैं वर्ल्ली प्लेजर में अपने सांसारी सुख में लेट से स्टार्ट विलियम बर्चवर्ट बेस्ट एंड वन अप देश्ट पोएम दो वर्ली स्टू मच विद अपर एक पोएम है और एक कम्पलेन है जिसको कम्पोस किया गया था कम्पोस का मतलब लिखना 1802 में 1802 में इसको कम्पोस किया गया और पब्लीज जो इसको 1807 में किया गया थीक है यह इस प्रकार से है और इसमें एक जो है सबसे बड़ी बात तो क्योंकि यह है सोनेट क्या है यह सोनेट ध्यान रखिएगा 2019 के पेपर में यह पूछा गया था कि इन में से कौन सी सोनेट है तो यहाँ पे चार पोएम के नाम लिखे थे उसमें से the world is too much with us यह भी लिखा हुआ था और आपको यह बताना था तो definitely अगर आपने अच्छा पड़ा होता है तो यह पता लग जाता है कि यह क्या है एक सोनेट है तो the world is too much with us क्या है एक सोनेट है सोनेट क्या होती है जिसमें 14 लाइने होती है 14 लाइन और ध्यान रखिएगा एक और चीज़ बता रहा हूँ इसी पोएम से आप William Wordsworth के बारे में 5 या 6 कुश्चन पूछे गए हैं exact में बात में बता दूँगा आपको परंत उसमें से दो कुश्चन इसी पोएम के बारे में पूछे गए the world is too much with us में ये पूछा गया मतलब ये पूछा गया कि इन में से निम्ड में से कौनसी जो ये है सोनेट है तो definitely उसमें से एक नाम था दूट रखिए the world is too much with us और एक और पूछा गया the world is too much with us जो है वो क्या है तो आपको पता है ये कौनसी सोनेट थी ये पेटरार्चन सोनेट थी कौनसी है पेटरार्चन पेटरार्चन ये शब्द भी पूछा गया तो आप सोचिए इस पूरी पोएम से 2019 में दो कुछे गए तो ये पेटरार्चन सोनेट थी सोनेट भी आपको पता है विलियम शेक्षपिर की सोनेट अलग होती है मिल्टन पेटरार्चन तो इस प्रकार से पेटरार्चन सोनेट होती है पेटरार्चन सोनेट का एक कॉम्बिनेशन होता है वो होता है 8 प्लस 6 के क से स्टेट सान ठीक फिसका उक्टे आर्ट लाइनों का छेड्चे यह तो अग्ली फ्रकार से यह पुरी जे रिच्टी फ़ाई है' इसका जो व् Dollूम से उन in poems in two volumes, वही, in poems in two volumes, उसी में इसका भी collection है, ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा, तो यह सोने ठीक, इसमें दो कुछिन यह पुछे गए, एक चीजी यह हो गई, और इसमें एक और चीजे, I am big petrometer है, इस बात को ध्यान रखिएगा, इसके बारे में बता देता हूँ मैं आप I am big, pentameter, I am big pentameter का मतलब होता है, हर line में दस syllable है, in each line, अब syllable क्या होते हैं, अभी आपको पता है, grammar की मैंने पहली class पढ़ाई थी, जब हमारा शब्द किसी को बोलते हैं, और उस शब्द में सबसे पहले जो आपके पास जो शब्द आता है, वो, height, अपना, जो बोलते हैं, द, the, world, is, द, एक, दो, ती, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, और दस, यहाँ पर इस पहली line में सारे जो शब्द हैं, वो one-one syllable के आपको 10 syllable है, एक, दो, ती, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, 10 syllable है, तेकिए, ग्रिटिंग, दो से बन रहा है, इस्पेंडिंग, दो से बन रहा है, एक से बन रहा है, यह एक से, यह एक से, वेस्ट भी एक से बन रहा है, अवर भी एक से बन रहा है, अब कितने होगे, दो नेक तीन चार पांच छे साथ आठ नो और पावर्स एक बोल रहा है दस सेलेबल होगे कि नहीं होगे मतलब किसी शब्द को बोलने में हमारा ग्री गेटिंग इस्पेंडिंग ठीकि पावर्स तो एक ही शब्द बोला जा रहा है ठीक है अब चलते हैं यह है पूरा आपको पता है यह लगवग अठासो दो में लिखेंगे तो इंडस्ट्रियल रिवोलूशन हो चुका था उस समय इंडस्ट्रियल रिवोलूशन का मतलब होता है यहां पर उध्योग क्रांती चल चुकी थी यह पूरी पोयम शिकायत है और इस शिकायत है इंडस्ट्रियल रिवोलूशन के कारण क्योंकि अध्योगी क्रांती के कारण क्या होता है लोग अपने जीवन में इतने मस्थ हो गए कि उनको प्रकरती के तुमारे में दिए तो यह एक शिकायत है और उस शिकायत में दब वर्ड इस टूबमच वित अस यह यह संसार हमारे साथ यह सारा संसार इसमें लगा हुआ है यह संसार हमें लगा हुआ है हमें मतलब अपने ही काम में लगा हुआ है Late and Soon Late मतलब होता है देरी से उठना और जल्दी सोना मतलब कुल मिला के कुल मिला के कुछ समझ भी नहीं आ रहा है कुछ भी नहीं हो रहा है, देर से उठना और जल्दिस हो जाना, प्रकर्ति को देखने का टाइम नहीं है, Getting and Spending, Getting मतलब प्राप्त करने में और Spending मतलब खर्च करने में, यानि कमाने खाने में, यानि कुल मिला के ये संसार पूरा कमाने और खाने में लगा हुआ है, कुछ नहीं, कमाने और खाने, Spending का मतलब यहाँ पर खर्च करने है, कमाने है, खर्च करने में लगा हुआ है, यानि, वी ले वेस्ट अवर पावर्स और यहाँ पर हम हमारे सारी शक्तियों को क्या कर रहे हैं, वेस्ट कर रहे हैं, बरबात कर रहे हैं, यहाँ पर ना तो देरी से उठता है, जल्दी सो जाता है, ठे सोने का और उठने का कोई ठीकाना नहीं है, कमाने और खाने में लगा हुआ है, वी ले वेस्ट अवर पावर्स, हम सब अपने पावर को, शक्तियों को बरबात कर रहे हैं, little we see in nature, that is ours, little, little मतलब बहुत कम, we see in nature, यानि हमारी प्रकरती को हम बहुत कम देखते हैं, that is our, जो हमारी है, यानि यह प्रकरती जो हमारी है, उसको ही हम बहुत कम देखते हैं, ठीक है, we have given our hearts away, और हमने त्याग दिया है, हमारे चीजों को, हमारे रदे को ही त्याग दिया है, we have given our hearts away, यानि हमारे give away, give away मतलब होता है त्याग देना, यानि हमने हमारे रदे को त्याग दिया है, एक शॉर्डीट का मतलब होता है डर्टी डर्टी मतलब गंदा बुन मतलब होता है वर्दान क्या यह हमारे लिए गंदा वर्दान नहीं है क्या यह चीज हमारे लिए गंदी नहीं है ठीक है यह गंदा उपहर नहीं है क्या है मतलब हमने अपने रदे को त्याग दिया दिस सी इहां से होता है यहां पर कभी अपनी पूरी मतलब कल्पना से शिरता है the sea this sea यह समुद्र जो है that bears bears मतलब होता है नंगा कर देना तो नंगा कर देना यहां पर किसी बोजम मतलब होता है चाती To the moon To the moon मतलब चंद्रमा के लिए यहाँ पर समुंद्र अपनी चाती को दिखा देता है चंद्रमा के लिए अब आप सोचो सब कितना प्यारा द्रश होगा कि यहाँ पर समुंद्र अपनी चाती को खोल देता है किसके लिए? चंद्रमा के लिए The winds that will be howling at a horse Howling का मतलब होता है गरजना और यहाँ पर हवाए जो है घंडो गरजती रेती है तो कवी था? गरजना यहाँ पर इस winds Wind मतलब होता है हवा That will be howling Howling मतलब गरज रेती है At all horse घंडो गरज रेती है And are up gathered now like sleeping flowers और अब यह सब इखटे हो गए है जैसे की sleeping flowers Sleeping flowers मतलब सोते हुए फुलो की तरफ For these For these For everything we are out of tune For these For in सब के लिए For these का मतलब होता है In सब के लिए For everything we are out of tune Out of tune मतलब हमारे लिए हमारे पास कोई शब्द नहीं है हमारे पास तारीब के लिए कोई शब्द नहीं है तारीब के लिए कोई शब्द नहीं है समझ पा रहा है यानि इसका मतलब नहीं है तो यहां से फिर से बढ़ते है इस समुद्र ने अपनी चाती को चंद्रमा के लिए खोल दिया है और यह हवाए गंटों यहां पर गरज रही है बरस रही है और अरब गेदर नाउन लाइक स्लिपिंग फ्लावर्स और हम सब यहां आरब गेदर और सब इखटे हो गए इस प्रकार से देख रहे है स्लिपिंग फ्लावर्स जिस प्रकार से सोते हुए फुलों की तरह फोर इस इन सब के लिए हमारे पास तो तारीफ के लिए शब्द नहीं हमारे पास टाइम नहीं है इनके पास रुकने के लिए हम रुके इनके पास और रुख कर ये बोलें कि देखो कितना सारा है ये संसार अपने में ही मस्त है कभी एक कम्प्लेन कर रहा है इंडस्ट्रियल रिवोलुशन के काराण लोग अपने ही लोगों को भूल चुके हैं ये पेटरा अर्चन सोनेट जो है ये 8 लाइन पूरी हो जाती है एक ओक्टेव है और यहां से इमपी है और मैं गारेंटी के देता हूँ में यहां से पूचह जाएगा. It moves us not है यह हमें कोई भी प्रभावित नहीं कर रहा है it moves us not. Moods का मतलब होता है प्रभावित करना है यहां पर यहां पर यह हमें कोई प्रभावित करना है great before aange यह में कोई प्रव्द है आई I had rather be यह पेगन तो अब मैं पेगन बनने के लिए हूँ पेगन के बारे मैं बार प्रश्न पुछा जाएगा और पूस्ते हैं पेगन यहां पे ग्रीक गोड है किया है ग्रीक गोड़ त्सके और ग्रीक कोड़ क्या है यह प्रकरती को पुजेगा, वो नास्तिक के लाएगा, तो यहाँ पर वग्ग है, यह पेगन, आई हेट राधर भी यह पेगन, मैं तो पेगन बनना पसंद करूंगा, जो प्रकरती पुजारी, इन्युक्रीड आउट वर्ण, यहाँ पर क्या बोल रहा है, कि यहाँ पर पू पेगन बनना परसंद करूंगा थे पेगन शब्द आ चुका है कि पेगन the word is too much with us related है और यहां पर Greek God है एक प्रकरती के बगवाद नास्तिक की भूमिका निवात है So might I standing on this pleasantly और मुझे शक्ति मिले कि मैं एक इस सुखद pleasantly का मतलब होता है यहां पर घास का मैदान और इस घास के मैदान में मैं खड़ा रहू है और यहां पर मेरी एक जलग दिखे ग्लिम्स का मतलब जलग That would make me less for Lord और यहां पर मुझे एक थोड़ा सा खाली पंसा दिखे आदि में को मैदानों में गूमने का टाइम नहीं है Have sight of proteus ध्यान रखिएगा मैंने क्या कहा यह paragraph बहुत important Have sight of proteus rising from the sea Proteus का मतलब होता है Sea God यह क्या है Sea God Sea God मतलब होता है यह भगवान है कुन से? Sea God Rising from the sea यानि यहां पर समूंदर के जो देवता है वो समूंदर में से देख रहे हैं और here all Triton और यहां पर एको यह Triton भी क्या है? Sea God यहां पर यह दोनों क्या है? यह बात ध्यान रखिएगा यह दोनों क्या है? Sea God यह दोनों से यह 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 प्रोटियस और Triton Blow His Realth Horde यह यह यहां पर Realth Railed Horde का मतलब क्या होता है? Shunk बजाते हुए ठीक है? तो क्या किरा? Have sight of Proteus rising from the sea और इस प्रकार से Proteus जो समुद्र के देवता है वो इस प्रकार से समुद्र में उठ रहे हैं Alt Return Blow Blow मतलब बजा रहे हैं इस शंक नात यहां पर शंक बजाते हुए मैं सुनूंगा इस प्रकार से और यहां पर द्यार रखिएगा कवी मतलब पूरी तरह से प्रकरती में खो चुका है समुद्र के जो देवता है वह आ चुके है और वह लहरों को इधर उधर करा है और यहां पर में शंक बजाते हुए उसकी धुनी को सुनूंगा ठीक है तो यहां पर पूरी कवीता इस प्रकार से खतम हुए इस पूरे में दो शब्द आया है तो एक तो आया तो पेगन दियान रखेगा यह पेगन शब्द बहुत आया इंपोर्टेंट और पेगन का मतलब यहां पर यहां पर प्रोटियस और टीटन जो होता है यह सब समुंद्र के देवता होते हैं और इस प्रकार से कवीता पूरी खतम हो जागी ठीक है अब यहां पर इसका समरी पढ़ लेते हैं यह जो है यह जो है यह जो है पहली बार जो पॉब्लिश होई थी 1807 ठीक है और यहां पर इट एक्स्प्रेस यह व्यक्त करती है तब पोएट्स फिलिंग कभी की जो भावना है थी अबाउट पतन जो आध्यात्मिक पतन हो रहा है उनके बारे में उनकी भावनाव को फ्यक्त करती है तो सेंट्रल आइडिया ओप दो पोएब इस कवीता का जो केंदरी भावे कि एक बार हमने प्रकरतिक्स के तच को भूल गए या उसको खो दिया वी हेव नो आई और इयर फोर हर ब्यूटी और ग्रेजर यानि हमारे पास न तो कोई आखे होगी और नहीं कोई कान होगी इसको भविता को देखने के लिए वी हेव नो इस्पिलिछल लाइप और हमार पर रिग्रेट्स मतब पच्टाता है रिग्रेट्स मतब हुता है पच्टाना देट टब पीपल ओफीज लाइफ और बीजी मतलब लोग जो है यहाँ पर व्यस्त हैं अर्नी और इन इस्पेंडिंग वेल्थ अपने धन को कमाने में और उसको खर्च करने में व्यर्थ हैं and thus they are wasting their spiritual power और इस प्रकार से वे अपने आध्यात्मिक शक्तियों को खो रहे हैं उनको मरबात करने में लोग साइट और उनके पास खोई हुई द्रष्टी of the beauties of nature उन्होंने प्रकरती की सुन्दरता को खो दिया है और वे अपने रदे को बेच चुके हैं to the god of wealth that is materialist यानी इस धन के भगवान को जो की भोतिक वाद है उसको बेच दिया है उन्होंने अपने As the Christian of his age have lost faith in nature यहाँ पर Christian जो है इस समय प्रकरती के ऊपर अपना विश्वास खो चुके हैं वर्ट्सवत वूट लाइक to be a pagan तो वर्ट्सवत अब पेगन बनना पसंद करेगा यानी Christian के वह अन्हे की बजाए वो बोल रहा है कि मैं तो ancient Greek who used to worship nature यानी मैं पेगन बनना पसंद करूँगा जो की वहाँ पर जो प्रकरती को पुझा करता है ठीक है ध्यान रखिए और ancient Greek है दो जो गुसी गोड़े who used to blow जो की हमेशा शंक बजाते रहते हैं तो सूथ सूथ मतलब आराम देने के लिए rest is favored of the sea यानी हमारी जो समुदर की जो बिलकुल धारा प्रवा हमेशा लहरे समुदर में उखते रहती है उनको आराम देने के लिए हमेशा शंक बजाते रहते हैं में साथ देवता बनना पसंद कर रहां सच पोयम से रिविल ये रिविल मतलब प्रकट करती है ये वर्सवर्ट वाज दा हाइप रिज आप नेचर ध्यान रखियेगा इस लाइन को हाइप रिज्ट आप नेचर परिक्षया में पुछा जाता है कि हुँ इस दा हाइप प्रिस्ट मतब पुजारी तो वो है विलियम वर्ट्सवर्थ दे वर्ल्ड इस तू मच वित उस इस इस सोनेट ये एक सोनेट रिटर इन पेट्रार्चन सोनेट ध्यान रखिएगा यह मिल्टन सोनेट पेटर्ण उसमें लिखिएगा इस इस तो पार्ट्स ओक्टेव एड़ब एडबल बीएपड रखिए और रखिएगा यहाद रखिएगा इसको और इसमें यह दोनों ओक्टेट होती है और यह दोनों यहाँ पर आपको 6 लाइनों की वहती है इन शॉर्ट वट्सफथ हीर युजेस एलुजन ओप ग्रीक माइथोलोजी यहाँ पर क्या होता है ग्रीक माइथोलोजी को यूज करता है and says that he would like to be a nature-loving pagan यहाँ वो प्रकर्ती को प्रेम करने वाला पेगन बनना पसंद करेगा जहाँ पर wealth-loving Christian यहाँ जो धन को प्रेम करने वाला Christian बनने से बजाय में प्रकर्ती को प्रेम करने वाला पेगन बनना ज्यादा पसंद करूंगा विद पब्लिकेशन ओफ लिरिकल बेल आर्ट्स लिरिकल बेल आर्ट्स अनोने पर प्रफिलेशन किया यह बहुत इंपोर्टेंट पे रहा है याद रखिएगा 1798 में आपको पता है विलियम वर्ट्स अनोनों का एक जॉइंट वेंचर पब्लिश किया क्या नाम तर उसका लिरिकल बेल आर्ट और उसी से रॉमंटीक एज की शुरुवात हुई तो ध्यान रखिएगा रॉमंटीक एज की शुरुवात 1798 से होती है और विद द' वेंचर पबलिच्ट बेलार्ट्स विलियम वर्षवत एंग कोल्रीज एस्टी कोलिए सेम्योल टेलर कोल्रीज ठीक है यह इनके बहुत अच्छे मित्र रहें जीवन परियंत एकोर्डिंग टू वर्षवत ध्यान रखिएगा यह परिक्षा में आएगा यह भी इंपोर्टेंट हो सकता है एकोर्डिंग टू वर्षवत पोएट्री इस्पोंटेनियस का मतलब स्वत्र ओवर्फ्लो ओवर्फ्लो का मतलब होता है प्रवाः और पावर्फुल फिलिंग्स यानि क्या होता है वर्षवत ने कहा है यह वर्षवत की हिसाब से पोएट्री की परिभाशा है कवीता वो शक शक्तिशाली भावो का स्वतह प्रवाः कवीता है यह कवीता की definition है सर इस बात को ध्यान रखिएगा यानि अपने शक्तिशाली जो वह स्वता अगर बेह जाते हैं तो वही कवीता ऐसा इस बात को अब ध्यान रखेगा कवीता ऐसे थोड़ी निकलती ही क्या परन्तु एक बात लाइनों लिखी इट टेक्स इट ओरीजन इन ट्रेंक्विलिटी परन्तु इसकी जो उत्पत्ति होती है ओरीजिन मतलब इसकी उत एक powerful feeling और रोकना चाहता है अपने भावो को उसके बावजुद भी नहीं रोक पाता है वहाँ पर एक कवीता का निर्मान होता है जैसा काया है तो ध्यान रखेगा यहाँ पर आ सकता है कि poetry is the spontaneous overflow of the overflow of power feelings it takes its origin in tranquility who said this यह किसने कहाय थी यह कहाय विलियम बट्सवत ने विल्कुल आशा करता हूं कि यह कवीता आपको अच्छी लगी होगी the world is too much with us और बहुत थैंक्यू सो मच जै हिन जै भारत